जगदर्पुर सहर के बजार में इन दिनों पॉस्टिक दही के नाम पर बिमारी बेची जा रही है जिसकी सिकायत अब उच अधिकारियों को किया गया है बस्तर जिला मुख्याला जगदर्पु के बाला जी वार्डिस्ति बस्तर डेरी फार्म की दुकान में पिछले कुछ दिनों से बंद पैक बिबे में अमानक दही पैक कर विक्रिक किया जा रहा है इस मामले में बस्तर डेरी फार्म के मैनेजिंग डिरेक्टर गुलजान नगरिया ने बात की पुष्टी भी की है और कहा कि मार्केट में कुछ कैरेट दही लस लसे वाले सप्लाई हो गये थे जो खाने योग्ये नहीं थे यह पहली बार नहीं है ऐसी घटना पहले भी हो चुकी है लगातार हो रही इस प्रकार की लापरवाही से लोगों के सिहत पर बुरा असर पड़े की आसंका को देखते हुए जब हमारे समादाता ने इस मामले की जानकारी जगलपूर एहडियेम भारत कौशल को दी तो उन्हों ने इस मामले की तहकीकात करने की बात कई है और यदि जानक में मामला सही पाया गया तो दही निर्माता कमपनी बस्तदेरी फार्व और दुकान के संचलक दूपर उचीत कारवाही कने का भरुसा भी दिया है जी सरो गही खराब है और हुथ करते हैं तो बिलकुल वीजी सम्मत उसके करवाई करें मार्केटिंग दिखता हूँ जर वीडियेप में और बही का जो कंप्लेइन जो था कलो कच्छा प्रोड़क्ट है मतले नहीं जमने के कारण कंप्लेइन था उप तो अपने उसको मार्केट से रिटन भी ले लिया है और बाकि ऐसा कोई उसमें वो नहीं है मतलब जांच भी कर लिया है वो नहीं मतलब दंगने का कारण वो इस टाइब के लसला सा पन उसमें बिख रहा था कभी-कभी होता है दूर में ऐसा विश्टिपर जब करते हैं तो अच्छा काम देश्ट चार चार बजे डिस्पेच्ट होता है गाड़ी तो क्या होता है कि कभी-कभी कोई चीजे से मार्केटिंग चल जाए को ऐसा नहीं दस बारा जारी गया था बागिरीट को देख रिया है इस चारा नहीं जाओ लसलसा हो गया था ऐसा होता है तो अगी